हलो दोस्तों सबसे पहले आप सभी को जैहिंद नमस्कार तो अभी हम मौझूद है केरल के क्वाइलंडी रेलवे अस्टेशन देख लिजिए यहां पर पीछे है क्वाइलंडी रेलवे अस्टेशन तो अभी देख लिजिए जितने मेरे सारे पीछे घर जो नजर आ रहे हैं अभी हम लोग का छुटी नहीं है तो इसलिए अभी हम जाने वाले हैं कहां के बीच पर चलते हैं कौन सा बीच है अभी इसके बारे में तो मुझे मालूम नहीं है क्योंकि फर्स्ट टाइम है तो अभी हम धीरे धीरे बीच की ओर बढ़ रहे हैं तो यहां से लगवा कोई तो अभी हम लोग जा रहा है पैदल जा रहा है पैदल का सीटी का मज़ा लेते हुए जाएंगे आप लोग के भी दिखाएंगे ब्लॉग में बने रहिएगा पुरा सुरू सब्सक्राइब जरूर और भाई को ज्यादा सपोर्ट करिएगा देख लिए हमारे साथ में मुकेस यह हम दोनों अभी बीच में जाएंगे और हाई कर दिए मुकेस भाई तदा चल रही है और हम लोग आप लोग को पहले ही बता चुके हम लोग बीच जा रहा है घुमने चला जाता हूं किसी की धुन में धरकते दिल के तराने लिए मिलन की मस्ती भरी आखों में सुहाने सपने तुम्हारे लिए चला जाता हूँ किसी की धुन में धरते दिल के तराने लिए तो दोस्तों अभी हम लोग कुछी देरे में मात्र 500 मिटर की दूरी पर है बीच से वो अब लोग कुछी देरे में पहुचने वाले हैं ये सिधे जो गली जाती है वो बीच में ही जाती है बीच के किनारे हैं जाती है तो चलिए चल रहे हैं हम लोग आप लोग में बस्ती कड़िए तो दोस्तों अभी हम समुद्र के किनारे आ चुके हैं अभी लहर काफी कम है जैसे जैसे साम होती लहड उतनी ही तेज होती जाएगी और बता दें आपको कि ये जो केरल का जो समुद्र का टठ है वो अरब सागर में परती है और हम लोग जाएंगे उधर उस सेट में देखते हैं क्या है नहीं है जो देखिए यहां पर बहुत सारे नौकाएं लगी हुई है यह सब नौकाएं मचली जो मचवारे लोग जो मचली पकरते हैं उने के लिए नौकाएं लगी हुए देख लिए बहुत सारे हैं इस सेटम देखिए नारियल देखिए बहुत ज़्यादा है नारियल का पेर तो यहां देखिए दोस्तों यह है फिसिंग हारवर कोईलांडी यहां पे मच्छुआरे लोग मचली पकर पकर कर लोग यहां पे लाते हैं और यहीं से सभी जगह सप्लाई की जाती है तो दोस्तों अभी हम लोग समुद्र तट से जा रहे हैं बापस रूम पर अभी हम लोग मेन बीच पर नहीं जा पाएं क्योंकि टाइम बहुत कम था इसलिए आप लोग के कभी टाइम मिलागा तो हम लोग यहां पेन बीच जरूर आप लोग को दिखाएंगे